सबसे पहले जानते हैं आपकी वाणी के बारे में। वाणी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। वाणी के बारे में कहते हैं, यह जबनिया पान खियावे, यह जबनिया पनही। यानी ये जो वाणी है आपकी, ये आपको पान खिलवा सकती है, सम्मान दे सकती है। और यही पनही का मतलब होता है पैरों में पहनने वाला जूता या चप्पल। व्यवहार वाणी खराब हो तो जूता चप्पल भी आपको मिल सकता है। इसलिए वाणी बड़ी अहम चीज है। और आपकी वाणी का संबंध आपके पारिवारिक जीवन से भी है, आपकी फैमिली लाइफ कैसी है, और आपकी आर्थिक समृद्धि से भी है, आपकी फाइनेंशियल कंडीशन कैसी है, इससे भी आपकी वाणी का सीधा संबंध दिखाई देता है। खराब वाणी से हमें जीवन में आर्थिक नुकसान उठाना पड़ता है। जिनकी जबान कड़वी होती है, जिनकी जबान खराब होती है, वो जीवन में आर्थिक नुकसान उठाते हैं, उन्हें पैसे का नुकसान जरूर होता है। कभी-कभी जिंदगी में आकस्मिक दुर्घटनाएं भी घट जाती हैं। ऐसा भी देखा गया है कि जिनकी जबान कड़वी होती है, खराब होती है, उनकी ज़िंदगी में कभी-कभी आकस्मिक दुर्घटनाएं घट जाती हैं, आकस्मिक समस्याएं पैदा हो जाती हैं। और इससे भी बुरी बात यह है कि अगर आपकी वाणी खराब है, ज़बान आपकी खराब है, तो कभी-कभी कम उम्र में बड़ी बीमारी भी हो जाती है, कभी-कभी बड़ी बीमारियों का सामना भी करना पड़ता है। वाणी को अगर आप अच्छा नहीं रखेंगे तो जिंदगी में पैसे को लेकर के और मान सम्मान को लेकर के हमेशा आपको दिक्कत होगी। तो वाणी को कैसे अच्छा करें? पहला काम जरूर करें, नित्य प्रातः सूर्य भगवान को जल अर्पित करें। वाणी को बेहतर करना चाहते हैं तो नित्य प्रातः सूर्य को जल देना लाभकारी होगा। गायत्री मंत्र के जप से भी शीघ्र फायदा होता है। जो लोग वाणी का काम करते हैं, वकील हैं, शिक्षक हैं, ज्योतिषी हैं, जिनको समझाने या सलाह देने का काम करना होता हो, जिनको वाणी का काम करना होता हो, अगर वो रोज सुबह सूर्य को जल चढ़ाएं और गायत्री मंत्र का जप करें तो उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। दूसरी बात है आपके आचरण, आपके कर्म। एक तो जबान हो गया जिसको आपको ठीक रखना है, दूसरा है आपका बिहेवियर, आपके आचरण, आपके कर्म, आप कैसा कर्म करते हैं। हमारे आचरण और कर्मों का सीधा संबंध हमारे रोजगार से होता है। अगर हमारा आचरण अच्छा नहीं होगा, अगर हमारे कर्म अच्छे नहीं होंगे, तो हमारा रोजगार कभी भी स्टेबल नहीं हो सकता। हमें रोजगार को लेकर के दिक्कतें परेशान करेंगी।
अगर कर्म और आचरण शुद्ध ना हो तो रोजगार में समस्या जरूर होती है, रोजगार में दिक्कतें जरूर आती हैं। इसलिए कर्म और आचरण को शुद्ध रखना चाहिए, क्योंकि अगर आपका कर्म शुद्ध नहीं होगा, आचरण शुद्ध नहीं होगा, तो आपका रोजगार बेहतर नहीं होगा और आप जीवन भर भटकते रहेंगे, जीवन भर भटकाव चलता रहेगा। साथ ही कभी भी आप स्थिर नहीं हो पाएंगे। आप इस बात पे गौर करिए कि जैसे जैसे आपके कर्म बेहतर होंगे, जैसे जैसे आपके आचरण बेहतर होंगे, वैसे वैसे रोजगार की समस्या दूर हो जाएगी। अब अगर आप अपने कर्म को बेहतर करना चाहते हैं, अपने आचरण को बेहतर करना चाहते हैं, तो सुबह और शाम दोनों समय ध्यान करिए। अगर ध्यान करना नहीं जानते तो सुबह और शाम भगवान शिव की उपासना करिए, इससे आपको लाभ होगा, आपके कर्म शुद्ध होंगे। बहुत बार जाने अनजाने भी हमसे गलतियां हो जाती हैं, कर्म हमारे खराब हो जाते हैं, तो उसके लिए भी सुबह शाम भगवान शिव का ध्यान करें या भगवान शिव की उपासना करें, इससे आपका आचरण दुरुस्त होगा और आपके कर्म बेहतर।